हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल टारगेट क्लासिफिकेशन में। तो बात करने वाले हैं Physical education की टॉप ट्वेंटी क्वेश्चंस पे, जो आगामी tgt एग्जाम्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होंगे। तो बात करते हैं क्वेश्चन नंबर एट्टी वन की। गतिविधि की गति पर नियंत्रण करना शामिल है, ये कौन सा व्यायाम के अंतर्गत आता है? फर्स्ट ऑप्शन आइसोकाइनेटिक व्यायाम, सेकेंड ऑप्शन आइसोमेट्रिक व्यायाम, थर्ड ऑप्शन आइसोटोनिक व्यायाम, लास्ट ऑप्शन एसेंट्रिक व्यायाम। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option A. Next question, खेल प्रशिक्षण में अतिभार जुड़ जाता है जब। फर्स्ट ऑप्शन दिया हुआ है आपका ऑक्सीजन की आपूर्ति जरूरत से ज़्यादा होती है, सेकेंड ऑप्शन ऑक्सीजन की आपूर्ति तंत्र बढ़ाने के योग्य नहीं है, थर्ड ऑप्शन ऑक्सीजन की आपूर्ति शरीर की जरूरत के हिसाब से पर्याप्त है, एंड लास्ट ऑप्शन आपका दिया हुआ है ऑक्सीजन का अंतर्ग्रहण पूरा करने के लिए अपर्याप्त है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा आप लोग हमें कमेंट के माध्यम से बता सकते हैं। ऑप्शन डी आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा मोटर फिटनेस का तत्व कम प्रभावित होता है प्रशिक्षण से? फर्स्ट ऑप्शन मांसपेशी सहन क्षमता, सेकंड ऑप्शन मांसपेशीय ताकत, थर्ड ऑप्शन गति, लास्ट ऑप्शन हृदय दक्षता। थर्टी थ्री का जो राइट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन सी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, शरीर के निर्माण में सबसे ज्यादा सहायक है? First option vitamin, second option carbohydrate, third option protein, last option खनिज पदार्थ। थर्टी फोर का राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option C. Next question, जीवन की गुणवत्ता का सीधा संबंध होता है? फर्स्ट ऑप्शन हृदय दुरुस्ती, सेकंड ऑप्शन न्यूरोमस्कुलर दुरुस्ती, थर्ड ऑप्शन समग्र या संपूर्ण शक्ति, लास्ट सभी प्रकार की शारीरिक फिटनेस। बहुत ही आसान क्वेश्चन है Physical education का, ध्यान से देखिएगा फ्रेंड्स। थर्टी फाइव का जो राइट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन सी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अधिकतम ताकत के विकास का सबसे उपयुक्त कारक होता है? फर्स्ट ऑप्शन अनुवांशिकी, सेकेंड ऑप्शन स्वास्थ्य, थर्ड ऑप्शन शारीरिक रचना, लास्ट पोषक तत्व। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option A. Next question, barbells और डंबल्स का प्रयोग होता है? फर्स्ट ऑप्शन गति प्रशिक्षण, सेकेंड ऑप्शन सर्किट प्रशिक्षण, थर्ड ऑप्शन ताकत प्रशिक्षण, लास्ट ऑप्शन भार प्रशिक्षण। थर्टी सेवन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option D. Next question, एक के बाद एक दस ताकत व्यायामों को पूरा करने की प्रशिक्षण विधि है, क्या है? फर्स्ट ऑप्शन निरंतर प्रशिक्षण विधि, सेकेंड ऑप्शन अंतराल प्रशिक्षण विधि, थर्ड ऑप्शन सर्किट प्रशिक्षण विधि, लास्ट ऑप्शन सहन क्षमता प्रशिक्षण विधि। तो 88 का जो राइट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन सी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस प्रशिक्षण विधि से एरोबिक और एनारोबिक दोनों ऊर्जा उत्पाद प्रक्रिया का प्रयोग होता है? पहला ऑप्शन अंतराल प्रशिक्षण विधि, सेकेंड ऑप्शन फॉर्टलेक प्रशिक्षण विधि, थर्ड ऑप्शन ताकत प्रशिक्षण विधि, लास्ट ऑप्शन निरंतर प्रशिक्षण विधि। तो 89 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option A. नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से गति किसका मिश्रण नहीं है? फर्स्ट ऑप्शन दोहराने का, सेकंड ऑप्शन गति सहनशीलता, थर्ड ऑप्शन अधिकतम गति, लास्ट ऑप्शन विस्फोटक शक्ति। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option A. Next question, bench से फर्श पर कूदना और उसके बाद तुरंत बेंच पर वापस जाना, इन व्यायामों को किस नाम से जानते हैं? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है Physical education क्या, ध्यान से पढ़िएगा। फर्स्ट ऑप्शन दिया हुआ है concentric, second option eccentric, third option plyometric, last गति प्रशिक्षण। तो 91 का जो राइट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन सी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, लंबी अवधि के प्रशिक्षण चक्र को कहते हैं, क्या कहते हैं? फर्स्ट ऑप्शन माइक्रो चक्र, सेकंड ऑप्शन माइक्रो चक्र, थर्ड ऑप्शन मेसो चक्र, लास्ट कोई नहीं। तो 92 का जो राइट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन बी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अचानक उत्साह का महसूस होना और सभी खेलों का आनंद किसमें होता है? पहला ऑप्शन जीतने में, दूसरा ऑप्शन प्रतियोगिता में, तीसरा ऑप्शन प्रदर्शन में, लास्ट भागीदारी में। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option B. जो लोग हमारी वीडियो को पहली बार विजिट कर रहे हैं, वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब कर दो, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर दें जिससे कोई भी वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोग को तुरंत मिल सके। और जो लोग हमारे चैनल से जुड़ना चाहते हैं वो हमें इस समय पर कॉन्टेक्ट कर सकते हैं nine six two one eight one nine two zero nine, five hundred rupee का पेमेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन, फुटबॉल के कौशल जो हॉकी में लागू होते हैं। फर्स्ट ऑप्शन ताकत और चपलता, सेकंड ऑप्शन चपलता और लचीलापन, थर्ड ऑप्शन एक्सेलरेशन या फिर चाल बढ़ाना और गति, लास्ट गति और लचीलापन। तो 94 का जो राइट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन सी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसके द्वारा किसी भी ऊर्जा की प्राप्ति नहीं होती? पहला ऑप्शन कार्बोहाइड्रेट, दूसरा ऑप्शन विटामिन, तीसरा ऑप्शन प्रोटीन, लास्ट वसा। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option B. नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रतियोगिता अवधि के दौरान तीव्रता होनी चाहिए, कितनी होनी चाहिए? फर्स्ट ऑप्शन ऊंची या अधिक, सेकंड ऑप्शन मध्यम, थर्ड ऑप्शन ए और बी दोनों, लास्ट उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा 96 का ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस प्रशिक्षण विधि द्वारा आपकी एरोबिक सहन क्षमता में सुधार होता है? पहला ऑप्शन अंतराल प्रशिक्षण विधि, दूसरा ऑप्शन फॉर्टलिक प्रशिक्षण विधि, तीसरा ऑप्शन लचीलापन प्रशिक्षण विधि, लास्ट सर्किट प्रशिक्षण विधि। तो 97 का जो राइट आंसर हो जाएगा वो वो ऑप्शन बी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, रीढ़ की हड्डी की स्थिरता व्यायाम में सबसे महत्वपूर्ण भूमिका अदा करती है। पहला ऑप्शन कूदने के व्यायामों में, दूसरा ऑप्शन उठाने या लिफ्ट के व्यायामों में, तीसरा ऑप्शन बॉल्टिंग व्यायाम में, लास्ट झुकने या फिर बेंडिंग व्यायामों में। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option B. Next question, athlete के व्यक्तित्व की विशेषताओं में कौन एक शामिल नहीं है? पहला ऑप्शन आत्मविश्वास, दूसरा ऑप्शन बहिर्मुखी व्यक्तित्व, तीसरा ऑप्शन अंतर्मुखी व्यक्तित्व, लास्ट प्रस्तुतिकरण। तो 99 का जो राइट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन बी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगर एक एथलीट तेज दौड़ना चाहता है तो वह फर्स्ट ऑप्शन अपने हाथों को तेजी से आगे पीछे लाए, सेकंड ऑप्शन पैर की उंगलियों पर दौड़े, थर्ड ऑप्शन अपने सिर को आगे झुकाकर दौड़े, लास्ट घुटने को ऊंचा रखकर दौड़े। तो हंड्रेड का जो राइट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन डी सही होगा। बात करते हैं आज की वीडियो के लास्ट क्वेश्चन की। ताकत प्रशिक्षण की अवधि के बीच जरूरी आराम होना चाहिए, कितने घंटे का होता है? आइए जानते हैं। फर्स्ट ऑप्शन बहत्तर घंटे, सेकेंड ऑप्शन अड़तालीस घंटे, थर्ड ऑप्शन चौबीस घंटे एंड लास्ट बारह घंटे। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन बी सही होगा। तो ये थे आज के वीडियो के टॉप ट्वेंटी वन क्वेश्चंस। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए क्वेश्चंस के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, पढ़ते रहिए।